आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question कर रहा है कि जब हम एक्सट्रैक्शन करते हैं सेव का तो जो मेरा रिएक्शन होता है वो Bessemer converter में कौन कौन सा रिएक्शन होता है। तो देखिए Bessemer converter ये है, यहाँ पर जो हमारा ओर डालते हैं और यहाँ से हॉट एयर का ब्लो करते हैं तो यहाँ वेस्ट गैसेस के रूप में बाहर निकल जाता है। और जो हम एस आई ओ थ्री का लाइनिंग किए हैं वह सी ए ओ के साथ मिलके C S I O three का फॉर्मेशन करता है, स्लैग का फॉर्मेशन करके बाहर निकल जाता है। और मोल्टन मैटे है और सैंड को डाल दिया है। मैटे क्या होता है, F C you to S और एफ ई एस होता है। तो देखिए रिएक्शन क्या होता है, एफ ई एस होता है वह ओ टू के साथ रिएक्शन करके एफ ई ओ का फॉर्मेशन करता है और एस ओ टू का फॉर्मेशन करता है। अगेन जो एफ ई ओ है वह सैंड जो लाइनिंग है एस आई ओ थ्री वह एस आई ओ टू जो सैंड यहाँ पर है वो एस आई ओ टू के साथ रिएक्शन करके F E S I O three का फॉर्मेशन करता है और इसको क्या बोलते हैं, स्लैग। ये क्या होता है, इम्प्योरिटी के रूप में बाहर निकल जाता है। उसके बाद जो मैटे में एफ ई एस तो यूज कर लिया तो सी यू टू एस बचा, तो सी यू टू एस जो होता है वो अगेन ओ टू से रोस्टिंग करवाते हैं तो सी यू टू ओ और साथ में एस ओ टू का फॉर्मेशन होता है। अब इसके बाद जो सी यू टू ओ है वह खुद सम अमाउंट में ही क्या होता है, कन्वर्ट होता है, पूरा सी यू टू एस नहीं होता है। तो सी यू टू एस होता है जो सी यू टू एस से रिएक्शन करके सी यू टू एस, देखिए सी यू सी यू का रिएक्शन हुआ यानी सेल्फ रिडक्शन यहाँ होता है और सी यू का फॉर्मेशन होता है और एस ओ टू का फॉर्मेशन होता है। तो आइए हम क्या करते हैं, ऑप्शन चेक करते हैं कौन सा ऑप्शन सही है। तो बोल रहा है two C U two O C U S से रिएक्शन करके सी यू और एस ओ टू का फॉर्मेशन करेगा। ये देखिए हमें एक्सट्रैक्शन सी यू का करना था तो यहाँ से ही क्या हुआ, मेरा मेन सी यू का एक्सट्रैक्शन हुआ, यानी ए ऑप्शन क्या है, करेक्ट है, A is the correct answer.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।